इस सेत्र के जनता को मैं धन्यवाद और बधाई दिने आया हूँ कि आज चत्यस गड़ में या रेलवे का लाइन वास्तों में ना किवल अपनी सांस्क्रितिक धरोहर बलकि प्रमुख आस्ताक केंद्र राजिम को भी धमतरी से राजिम से भी रायपूर से जुड़ने वाली परियोजना है नेरोगेज लाइन होने के करण या अप्रसांगिक था और आज एतिहासिक समाजिक धार्मिक जो महत्व धमतरी का है राजिम का है इसका विस्तार होने में अब कोई नहीं रोक सकता मैं रेलवे मंत्री जी को धनिवाद देना चाहूंगा कि उन्होंने इस छे 47 साल पुरानी छोटा मोटा वक्त नहीं बीता 147 साल पुरानी योजना जो रेलवे के स्लीपर को ले जाने के लिए जिसका निर्माड हुआ था अब ये ब्राट गेज बन के आपके लिए समर्पित होगा जंता को समर्पित होगा 1871 में रायपूर से नाकपूर जाने रेलव लाइन धमतरी अभनपूर रेलवे राइन को जोड़ती थी अब ये निश्यत रूप से ये दूरी समाप्त होगी केंदरी धमतरी के मज नेरो गेज लाइन को ब्राट गेज में परिवर्तन 67 किलो मिटर 544 करोड की योजना और इस योजना के बनने से क्रिशी का छेतर का अगरणी धमतरी इस रेलवे से जुड़ेगा ब्राट गेज होने के बाद फूट प्रोसेसिंग और उद्योग के जाल बिशाये जा सकेगा नए उद्योगियों को राइस मिलर्स और धान की खिदी करने वाले सीधे धान और खाथ को यहां से सीधा रेलवे का उप्योग करके हिंदुस्तान के किसी कोने में ले जा सकते हैं अभनपूर जंग्सन में जो इस्टेशन मनेंगे अभनपूर जंग्सन, चिटाओ, सिर्री, कुरूद, सरसोपूरी, साकरा, धम्तरी, स्टेशन, मानिक्षवरी, टर्मिनल इस योजना का काम यहां से सुरू होगा मैं आज देख रहा था, रेलवे मंतरी बनने से, सरकार बनने से, और पियूस गोयल की आने से चमतकार क्या हो सकता है, 36 गणदू, मैं उन्हीं योजनाओं की गिंती गिन रहा था, उन्हीं योजनाओं को देख रहा था, बजट का जो लोकेशन था, 2009-14 में जो बजट 311 करोड रुपिया मिला था, वो बढ़के 495 गुना बढ़के 1854 करोड हो गया है, 36 गणद को मिलने वाली राशी, नियो रेलवे लाइन, जो 0 किलोमीटर कम्प्लीट होता था, अब 9 किलोमीटर, 34 किलोमीटर कम्प्लीट लाइन हो गया, डेबलिंग लाइन, 19 किलोमीटर, 95 किलोमीटर कम्प्लीटेड, अब 51 किलोमीटर यरली और 204 किलोमीटर कम्प्लीटेड, 168 परसेंट के काम हुआ, रेलवे का जो काम है, इलेक्रिफिकिशन का, उसमें 50 किलोमीटर से बढ़के 160 किलोमीटर, रोड एंडर ब्रिज पांच परियर बनता था, ठारा परियर बन रहा है, पैसेंजर की संख्या और बाकी योजराओं में जो बढ़ूत्री हुई है, यह अपने आप में अभूत्पूर है, आज 36 गड़ के लिए इतिहासिक दिन इसलिये भी है, कि ना केवल, आज हमारे केंदरी, धमतरी, अभनपूर, राजिम, गेज का परिवर्तन करने का काम हुआ है, बल्कि एक और नया इतिहास छत्यगड में लिखा गया, कटगोरा, उंगेली, कवरधा, खेरगड, डोंगडगड, ये ऐसी रेलवे लाइन, जिसका इंतिजार लोग कर रहे थे, पांच जार नो सो करोड की टू नाइंटी फाइफ किलोमीटर, इस रेलवे लाइन का भी काम आज प्रारम हो गया है, मैं बधाई दिना चाहता हूँ, पूरे छत्यगडबासियों की ओर से, आज से पंदरा जिन पहले आये थे, एक बड़ी परियोजना, जगदलपूर से सी जार में, चत्यगड को एख जार तीन सो किलोमीटर रेल लाइन मिला 174 साल में, और आने वाले आठ साल छे साल में, चत्यगड़ जा रहा है 36 गड़ के और 36 गड़ के विकास के दिश्टी से जिन कामों को मैं आज गिनाने की जरुवत नहीं समझता मगर जो काम 6 गड़ में हुए है इस्ट वेस्ट कॉरिडर एक सो 992 किलोमीटर 970 करोड इस्ट रेलवे कॉरिडर खरसिया धरमजेगड 132 किलोमीटर 3055 करोड इस्ट रेल कॉरिडर धरमजेगड सिक कॉर्बा 1686 करोड चिर्वेरी नाकपुर हाल्ट नहीं रेलवे 17 किलोमीटर ऐसे की रोट के 7-7 नई रेलवे का विकास और विस्तार के 7-7 36 गड़ में मोधी जी के आने के बाद नया उस्सा है धमतरी के लोग कल्पना करते थे बाई पास के लिए मांग करते थे ब्रोट गेज के लिए मांग करते थे नेशनल हाईवे को अपड़ेट करने की बात करते थे आज धमतरी से लेकर जगदलपूर रहपूर तक का एनेश का काम रफ़तार के साथ चल रहा है धमतरी जिस पीडियों के से सदियों से जिस पीड़ा को छेलता रहा है ये पूरा चिला आज वो स्वाहिमान देने का काम किसी ने किया है पीउस जी ने किया है आपको स्वाहिमान के साथ धमतरी के अधिकार और धमतरी को जो चहिए था वो धमतरी को अधिकार देने का काम हुआ है 36 गड़ में भारती जंदा पाल्टी की सरकार ने विकास के उन कावों की बात में लंबी छोड़ी बात करने की जरूरत नहीं समझता हुआ मगर धमतरी में खड़ा हूU तो किसानों की बात जरूर करूँगा ये कांग्रिस के मित्र किसानों के लिए नारे लगाते रहे कभी किसान को जीरो इंट्रेस रेट में सहकारी बैंक से एक रिल नहीं दिया 14-15 प्रतिशत क्रिसी रिल लिया जाता था परिवहन सुल करिया जाता था धान को डुबा डुबा की देखा जाता था पांच कुटल से जादा धान कभी खरीज नहीं होती थी वही कांग्रिस के मित्र किया कुछ नहीं 2001,2 और 3 में मगर हमको जरूर कहते थे 2100 रुपिया धान का कीमत देना होगा तुमने तो नारे लगाए कांग्रिस के मित्रो हमने वो कर के दिखाया 1550 धान का कीमत 200 रुपिया समर्थन मूल पिथन मंतिजी ने बढ़ाया 300 रुपिया राज सरकार ने बोनस दे के अब धान खरीदी होगी 2050 और 70 रुपिया में हम एक तारिक से सुरू कर रहा है 2400 करोड 2400 करोड का बोनस हिंदुस्तान के इतिहास में कोई राज 36 गड़ को छोड़ कर कोई राज किसानों का इतना सम्मान करे जीरो इंट्रेस्ट में सहकारी बैंक से करजा दे किसानों के जीवन में तरक्की करे और आज मैं चिक कुसी है मेरी पूरी यात्रा दंतेवड़ा मा दंतेश्वरी बंबलेश्वरी की पूजा अर्शना करने के बाद पूरे 36 गड़ का 11,000 किलोमेटर यात्रा करके आया हूँ तो इस पुन्य धरती धंतरी को इसका क्रेडिट जाता है कि इसकी पूर्ड़ा होती धंतरी में हो रहा है धन्यवाद मैं आपको देना चाहता है मैं आपके सामने आया हूँ माता का अशिरवाद ले लिया मगर मुझे लगता है कि जंता का अशिरवाद जब तक नहीं मिलेगा आपका अशिरवाद नहीं मिलेगा तब तक डक्टरमन की यात्रा पूरी नहीं हो सकती और एक संकल्प लेकर मैं निकला हूँ इस संकल्प में धमतरी का आशिरवाद, नगरी का आशिरवाद, जिले का आशिरवाद क्योंकि ये परंपरागत जनसंग का गड़ रहा है यहाँ दीपक चला के बहुत मुस्किल से आपने रखा था आपने कमल खिलाया है मैं यही कहूंगा इस बार बड़ा लक्ष रखा है 65 प्लस आप इस लक्ष को पूरा करने में आपका अशिरवाद, सहयोग और समर्थन मिलना चाहिए मैं यही आग्रा करने धमतरी के इस मैदान में आपके बीच आया हूँ प्रधान मंतरी जे ने बहुत सारी योजनाया बनाई एक योजना का जिक्र करना चाहता हूँ, सिर्फ एक योजना दुनिया बदल जाती है, गरीबों के जीवन में इससे बड़ी बात क्या हो सकती है गरीबों क्यों लगता है कि उसके लिए प्रधान मंतरी दिल्ली में बैटकर नरेन मोदी उस गरीब की और देख रहा है, कुरूद में बैठे विए धमदरी में बैटके नगरी में बैठे विए गरीब से गरीब आदमी को प्रधान मंतरी उनकी चीनता करता है उन्होंने कहा गरीबों के लिए जिसके गरीबी के वज़े से वो इलाज नहीं करा सकता पचास हजार की योजना जरूर है सरकार की पर बड़े भीमारी हो जाए उसका हाट का प्रबलम हो जाए दिल में छेद हो जाए बाईपास कराना पड़े किड्नी ट्रांस्प्रांट कराना पड़े लिवर का प्रबलम हो जाए नीर रिप्लेस्मेंट हो ही रिप्लेस्मेंट हो कैंसर हो जाए पूरा घर बिग जाता है परिवार बरबाद हो जाता है जमीन बिग जाता है इलाज नहीं करा सकता ऐसे गरीब परिवार के चिंदा दिल्ली में बैटके प्रधान मंत्री जी ने कहा डाक्टरमन चिंदा करने की जरूरत नहीं है जाके गाहनों भालो को बता दे चत्तिजग्ड के लोग को बता दे ऐसे गरिबों के लिए भड़ी योजना बन किया इह अईविस्मान भारत में पाँछ लाग तक हिराज की योजना चत्तिजग्ड सरकार पाँच लाग एक बार प्रधानमंदी जी के लिए अईश्मान भारत में ताली तो बजा दें अपने स्वास मंत्री को भी ताली बजा दें जिनकी वज़ा से अईश्मान भारत 36 गाड़ में सबसे पहले नमबर पे इसका क्रियानवन हम कर रहे हैं यतनी बड़े योजना की कल्पना तो की है विकास के मील के पत्थर तो रखे हैं अगर एक बात कहने आया हूँ कि अभी तो ये आधार बनाए हैं गड़े भरे हैं विकास के लिए जो आज एक बड़ा भाव्या आधार भूत अदोसरचना हमने तयार की है आने वाला पांच साल चत्तिसगर के विकास के बुलंद इमारत जो बननी है मोदी जी के नत्रत में प्यूस गोयल के नत्रत में ये छोटे निर्णाय उन्होंने धमतरी का निर्णाय बैठे बैठे करना है यानि उसका क्रियानवन करना है ऐसे मंत्री ऐसे प्रधान मंत्री की सरकार और आज मुझे इस बात की खुसी है कि सभा में बहुत दिनों का इंतिजार कर रहा था मैं धमतरी आने का धमतरी वालियों से आशि दिन हैं महापार जी ने मुझे बताया बाबा साथ भीमराव अम्बेटकर की मुर्ति का आज अनावरन भी हमने किया है तालिब जाईए सब के सब बाबा साथ भीमराव अम्बेटकर की प्रतिमा का अनावरन करने का उसर मिला आमदी के कालेज के लिए बहुत बोलते थे भीया वहोग खुल गए है अब उखरों लिए ताली बजा दो आमदी वाले बैठे हैं कि नहीं ये सारे काम तो होता रहेगा आपने मुझ पर भरोसा किया आपने डक्टर रमन पर विश्वास प्रकट किया मैं एक ही बात कह सकता हूँ इस धमतरी की सभा में जो विश्वास धमतरी की जनता ने कुरत की जनता ने जो इस सिद्र की जनता ने डक्टर रमन के उबर विश्वास किया है वो विश्वास डक्टर रमन कभी खंडित नहीं होने देगा मैं ये दावे के साथ आपसे कह सकता और विकास की गंगा विकास की गती को और तेजी के साथ बढ़ाने के लिए जो रफ्तार आपने देखी है आने वाला पांस साल चार गुना जादा रफ्तार के साथ विकास करेंगे दमतरी वासियों को समय के पहले बुलाने के लिए छमा चाता हूँ क्योंकि आज मेरे पास समय कम था प्यूजी का दिल्ली जाना था उनका प्लेइन का टिकेट मैंने कैंसल कराया कवर्दा के कारकम को करके दमतरी वासियों से मिलने की इक्षा थी इसलिए आपके बीच आया एक बार फिर से प्रधान मंद्री जी और प्यूज जी का जवदस ताईयों से स्वागत करेंगे ताकि वो दिल्ली तक उन्हें याद रहें धन्यवाद मैं आभार प्रदर्शन के लिए बिना किसी भूमी का के महा पाउर अर्चना चौबे जी को आमंत्रित करता हूँ बारात माता की जाये बहुत खुशी की बात है आज धमतरी शहर में ब्रॉट ग्रैज का भूमी पुजन की आगया है मैं समानी मंद्री जी को गोयल जी को बहुत-बहुत अबारवक्त करती हूं साथ में मंज पर उपस्दे सभी अतित्यों का सागत करती हूं साथ मैं हम बेटकरजी के मूर्दी का अनावरान के उसके लिए भी बहुत-बहुत आपारवक्त जाए इन जाए बाराचा चाथित्गर